Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, आज के सेशन के अंदर हम लोग Geography के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के ऊपर चर्चा करेंगे। इन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से चर्चा करने के बाद आप लोगों को तीन बातें महत्वपूर्ण समझ में आएगी। सबसे पहले कि किस तरीके का एग्जाम पैटर्न है, एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन सी लिमिट है जहां तक आपको पढ़ना है। दूसरी चीज जो समझ में आएगी वो ये कि किस तरीके के लॉजिक एग्जाम में लगाने होते हैं अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। और तीसरा कि कुछ ऑप्शन से भविष्य में क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं और आते भी हैं। ऐसी कंडीशन में कैसे खुद को रेडी रखना है उन ऑप्शंस के लिए। इसलिए इस सेशन को बहुत अच्छे से देखना, एंड तक देखना, एक एक बात जो मैं कह रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है। इनमें से ये जो स्टेटमेंट है उन्हें कंसीडर करो एग्रीकल्चर सॉइल के लिए। अगर सॉइल में ऑर्गेनिक कंटेंट ज्यादा होगा तो फिर वाटर होल्ड करने की कैपेसिटी कम हो जाएगी। सॉइल जो है वो कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करती सल्फर की साइकिल में। Irrigation over a period of time, एक समय के बाद कंट्रीब्यूट करता है सेलिनाइजेशन के अंदर कुछ एग्रीकल्चर लैंड में। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है ये पूछा था। One and two, three only, one and three, one two three. बोलो, तीस सेकंड है आपके पास। कम ऑन, बताओ यार, सिंपल है, अरे बहुत सिंपल है।
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two. चलो देखें, सबसे पहला ऑप्शन कि अगर ऑर्गेनिक मैटर का कंटेंट ज्यादा होगा तो पानी को होल्ड करने की कैपेसिटी कम हो जाएगी। क्या कभी आपने ऐसा कोई स्टेटमेंट पढ़ा है? वाटर होल्डिंग कैपेसिटी किस चीज पर डिपेंड करती है? सॉइल के पार्टिकल्स पे। जितने पार्टिकल बारीक होंगे उतनी ज्यादा पानी को होल्ड करने की कैपेसिटी ज्यादा होगी। जैसे ब्लैक सॉइल, ब्लैक सॉइल के कण बारीक होते हैं, इस कारण से वो पानी को ज्यादा होल्ड करने की कैपेसिटी रखती है, है ना। जो सैंडी सॉइल होती है उसके कण जो है वो बड़े होते हैं, इस कारण से वो पानी को होल्ड करने की कैपेसिटी कम रखती है। मतलब सॉइल को पानी, सॉइल की पानी को होल्ड करने की कैपेसिटी डिपेंड करती है पार्टिकल के साइज पे। याद है ये बात? अगर वो याद है तो इस हिसाब से तो ये ऑप्शन गलत हो जाता है। दूसरा, सल्फर साइकिल के अंदर सॉइल का कोई रोल नहीं है। एक बात बताओ, कभी आपने पढ़ा है कि जब इरोजन होता है सेडिमेंट्री रॉक का तो सल्फर निकलता है, या फिर जब आपने सल्फर साइकिल एनवायरनमेंट के अंदर या फॉस्फोरस साइकिल पढ़ी होगी उसके अंदर आपने पढ़ा होगा कि ये दोनों ही साइकिल इम्परफेक्ट साइकिल है, गैसियस साइकिल से ना होते हुए ये बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है धरती के ऊपर, रॉक्स वगैरह के अंदर। इवन कई सारे प्रोटीन में आपने सल्फर सुना है, सल्फर होता है हमारे शरीर में, जो प्रोटीन में सल्फर होता है वो जाता कहाँ है? अगर हमारी डेथ होगी तो वही सल्फर धरती के अंदर चला जाएगा, है ना, फॉसिल्स के अंदर। फिर जब वही फॉसिल्स बाहर निकलेंगे उसको हम लोग जलाएंगे और फिर ऊपर, तो फिर सॉइल इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है कि नहीं सल्फर के साइकिल में? बिल्कुल कर रही है, लॉजिक है सीधा सा। तो इस हिसाब से तो सेकंड पॉइंट भी गलत हो जाता है। थर्ड पॉइंट कि एक पॉइंट तक इरिगेशन करने के बाद में सॉइल के अंदर सेलिनिटी आ जाती है। यही तो सॉइल प्रॉब्लम भी है, ओवर इरिगेशन के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, इवन एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि ओवर इरिगेशन से सेलिनिटी क्रिएट होती है सॉइल में। ऐसी कंडीशन में थर्ड पॉइंट जो है वो सही है। इस हिसाब से देखा जाए तो option B is correct answer. Clear? चलो अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर।
With reference to the solar power production in India, in statement को कंसीडर करो। भारत जो है वो तीसरा सबसे बड़ा सिलिकॉन वेफर का, सिलिकॉन वेफर का मैन्युफैक्चरर है फोटोवोल्टिक यूनिट में। दूसरा, solar power tariff solar energy corporation of India द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। हालांकि ये स्पेसिफिकली Geography में नहीं पढ़ते हैं, ये स्पेसिफिकली क्वेश्चन इकोनॉमी के अंदर पढ़ा जाता है, पर रिन्यूएबल एनर्जी वगैरह Geography का भी पार्ट है, इसलिए मैं इसको यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। ठीक है, कम ऑन कम ऑन, सिंपल है। मैं हट इसलिए रहा हूं ताकि आपको क्वेश्चन और ऑप्शन दिखते रहे। आपके ऑप्शन है one only, two only, both one and two, neither one nor two. चलो हो गया समय, बताओ जवाब नीचे कमेंट में देना है।
सोलर डैश करके ए बी सी डी जो भी आपका जवाब है वो आप नीचे कमेंट में दोगे। देखो इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है सिलिकॉन वेफर में, जम नहीं रहा कुछ, सिलिकॉन चिप्स वगैरह भारत अभी बनाने की शुरुआत ही कर रहा है। फैब के लिए हम लोग अभी स्कीम ही निकाल रहे हैं, है ना। अभी सिलिकॉन की मैन्युफैक्चरिंग इतनी चालू हुई नहीं है। और जिस समय ये क्वेश्चन आया था, है ना, उस समय भारत में सिलिकॉन फैब बनते ही नहीं थे, एक सिंगल फैब भी नहीं बनता था। थर्ड लार्जेस्ट तो बहुत बड़ी बात है। तो ये ऑप्शन जो है वो गलत हो जाता है। अगली चीज देखो कि सोलर पावर टैरिफ, इस देश में पावर के टैरिफ कोई अलग-अलग इंस्टीट्यूशन डिसाइड करता ही नहीं है। हमारे यहाँ पर सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन है जो जितनी भी जेनकॉस होती है, यानी कि जनरेटिंग कंपनीज होती है, उनको रेगुलेट करता है और इवन उनके टैरिफ भी डिसाइड करता है। ऐसी कंडीशन में कोई भी जेनकॉस हो, चाहे वो विंड एनर्जी बना रहा हो, चाहे वो सोलर एनर्जी, अगली बार भी इस तरीके से वो घुमा सकता है, तो उसको ध्यान में रखना, ठीक है। Solar energy corporation of India limited करती क्या है फिर, ये ना पावर ट्रेडिंग के लिए लाइसेंस देती है बस, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर सेकंड ऑप्शन भी गलत हो जाता है। तो I think D is the right answer, है ना, नाइदर वन नॉर टू, ठीक है। तो I hope इतनी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे ऐसा रिटर्न कमेंट करना। अगर आप लोगों को UPSC सीएससी की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ना है, तो unacademy ने ऑफलाइन क्लासेस खोल दी हैं, जो ऑफलाइन क्लासेस के अंदर आप लोगों को इंडिया के टॉप टीचर पढ़ाएंगे, आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगी, आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, आपको एक अलग से लर्नर डेस्क मिलेगा। साथ में अगर आपको लगता है अरे मेरा रूम पार्टनर बहुत परेशान करता है सर, हम पढ़ नहीं पाते रूम में, तो आपको एक अलग से लाइब्रेरी का भी एक्सेस मिलेगा, ठीक है। आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, टेस्ट सीरीज मिलेगी, ये सारे बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। एक नीचे मैंने काउंसलिंग फॉर्म दिया है, उस काउंसलिंग फॉर्म को फिल आउट कर देना, जिसके बाद हमारी टीम आपको रीच आउट कर लेगी। काउंसलिंग फॉर्म को फिल करने से क्या फायदा होगा आपको, आपको डेमो क्लासेस मिल जाएंगी। हाँ, अभी तक ऑफलाइन की दुनिया में कोई भी डेमो क्लासेस नहीं देता है, पर उस काउंसलिंग फॉर्म को अगर आपने भरा होगा तो unacademy आपको डेमो क्लास देगा। दूसरा, आपको एक current affairs की मैगजीन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी और ऑफलाइन सेंटर से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है उसको सॉल्व करेगी। I hope इतनी बातें क्लियर होंगी। नीचे वो जो गूगल फॉर्म है उसको फिल आउट कर देना। इसके अलावा आप अगर जानना चाहते हो कि unacademy का ऑफलाइन सेंटर किस तरीके का दिखता है, तो ये हमारा रा-, न्यू राजेंद्र प्लेस करके मेट्रो स्टेशन है, उसके जस्ट पास में ये सेंटर है, तिवारी हाउस वाला, जो बहुत चलता है। मतलब यहाँ पर क्लासेस वगैरह होती है करोल बाग की, आप देख सकते हो।
लर्नर डेस्क है यहाँ पे, इंडिया के टॉप एजुकेटर क्लासेस लेते हैं यहाँ। वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी आपको, लाइब्रेरी भी है, कई सारे बच्चे हमारे साथ तैयारी कर रहे हैं, आप भी जुड़ सकते हो।